17 दिसंबर 1903 को एयरक्राफ्ट का इतिहास हमेशा के लिए बदल गया, जब राइट ब्रदर्स ने दुनिया की पहली सफल फ़्लाइट बनाई। आप सोच सकते हैं कि उनका डिज़ाइन कितना सरल था। प्रोपेलर एयरक्राफ्ट को आगे बढ़ाता है, विंग्स लिफ्ट प्रोड्यूस करते हैं और एयरक्राफ्ट हवा में रहता है। लेकिन जब आप बारीकी से इसकी जाँच करेंगे तो आप कई सरल तकनीकों से चकित हो जाएँगे, जो 100 साल पहले इन हाई स्कूल ड्रॉपआउट्स द्वारा डेवलप किए गए थे। उनका डिज़ाइन इतना सही था कि वर्तमान मॉडर्न एयरक्राफ्ट भी फ़्लाइट के सेम प्रिंसिपल का इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहले एक एयरक्राफ्ट के उड़ान भरने के लिए आपको पहले ग्रेविटी के खिंचाव को दूर करना होगा, या दूसरे शब्दों में आपको एक लिफ्ट फोर्स प्रोड्यूस करनी होगी। राइट ब्रदर्स ने ग्लाइडर्स पर अपने खुद के पहले के अनुभव से लिफ्ट जनरेशन का आइडिया लिया था। वे जानते थे कि जब हवा एक कर्व्ड सरफेस पर बहती है तो ये एक लिफ्ट फोर्स प्रोड्यूस करती है। स्पीड जितनी ज़्यादा होगी, लिफ्ट फोर्स उतनी ही ज़्यादा होगी। हमले के एंगल में वृद्धि ने लिफ्ट फोर्स को भी बढ़ाया। ये लिफ्ट कैसे जनरेट होती है, ये दूसरे video के लिए एक टॉपिक है। एयरक्राफ्ट को आगे बढ़ाने के लिए दो प्रोपेलर ब्लेड्स का इस्तेमाल किया गया था। उन्होंने सेम एयरफॉइल प्रिंसिपल से फिर से थ्रस्ट फोर्स प्रोड्यूस की। थिन प्रोपेलर ब्लेड्स एक क्लेवर डिज़ाइन चॉइस थी। उस समय तक आम धारणा यह थी कि एक एयरक्राफ्ट प्रोपेलर शिप के प्रोपेलर जैसा कुछ होना चाहिए। हालाँकि राइट ब्रदर्स ने साबित किया कि हवा में इफेक्टिवली काम करने के लिए एक high speed narrow blade ideal choice है। इसके अलावा आपने देखा होगा कि ब्लेड्स ऑपोजिट डायरेक्शंस में घूम रहे थे। ये एक और इंपॉर्टेंट डिज़ाइन डिसीज़न था। इसके बिना एयरक्राफ्ट को कंट्रोल करना संभव नहीं होता। हम video के आखिर में इसके बारे में जानेंगे। ब्लेड्स इंजन द्वारा चलाए जाते थे, जो विंग पर होते थे। एयरक्राफ्ट उड़ाने के लिए आपको उड़ान के नीचे दिए गए फोर्स इक्वेशंस का पालन करना होगा। एक एयरक्राफ्ट डिज़ाइन जिसने इन इक्वेशंस को सेटिस्फाई किया, राइट ब्रदर्स ने उस समय अवेलेबल सभी गलत लिफ्ट डेटा को छोड़कर अपना खुद का लिफ्ट डेटा विकसित किया। राइट ब्रदर्स के विंग में लीडिंग एज के पास टॉप पॉइंट था। इस डिज़ाइन ने उस समय इस्तेमाल किए गए सेंटर डिज़ाइन में शीर्ष की तुलना में बहुत अधिक लिफ्ट प्रोड्यूस की। अकेले एक ऑप्टिमाइज्ड विंग डिज़ाइन के साथ ये एयरक्राफ्ट ज़मीन से नहीं उठा होगा। राइट ब्रदर्स ने महसूस किया कि मौजूदा heavy automobiles engines main villains थे। उन्हें अपने पावर आउटपुट से समझौता किए बिना इंजन को हल्का बनाना था। केवल एक शक्तिशाली इंजन ही एयरक्राफ्ट को अच्छी स्पीड दे सकता था। जैसा कि पहले बताया गया है, जितनी ज़्यादा स्पीड, उतनी ही ज़्यादा लिफ्ट।
वे ऐसे किसी भी इंजन को ढूँढने में असमर्थ रहे। अपने मैकेनिक की मदद से राइट ब्रदर्स ने अपना खुद का इंजन बनाया, एक हल्का 12 एचपी पेट्रोल इंजन। नए इंजन के विकास से पहले ही राइट ब्रदर्स ने कैलकुलेट कर लिया था कि उन्हें फ़्लाइट के इक्वेशंस को पूरा करने के लिए कम से कम 8 हॉर्स पावर के साथ 200 पाउंड से कम वज़न के इंजन की ज़रूरत है। वज़न कम करने के लिए उन्होंने क्रैंक केस को एल्यूमिनियम से ढक दिया। उस समय में पहली बार उन्होंने क्रैंक केस को काले रंग से पेंट किया ताकि उनके कॉम्पिटिटर्स को कंस्ट्रक्शन मटेरियल के बारे में पता न चले। आप इंजन से प्रोपेलर ब्लेड्स में बिजली ट्रांसफ़र करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली चेन और एसपी रॉकेट मैकेनिज्म की डिटेल्स देख सकते हैं। इस डिज़ाइन के साथ प्रॉपर एयरप्लेन स्पीड पर लिफ्ट फोर्स ग्रेविटेशनल पुल को ओवरटेक कर लेगा और वे टेक ऑफ़ कर पाएँगे। क्या आपने इस विजुअल में एक रेल ट्रैक नोटिस किया? ये राइट ब्रदर्स का एक और क्लेवर डिसीज़न था। वे जानते थे कि रेतीले इलाके में एक अच्छी एयरप्लेन स्पीड बनाना असंभव है। इसलिए उन्होंने स्मूथ टेक ऑफ़ के लिए 60 फुट लंबे रेल ट्रैक का अरेंजमेंट किया। राइट ब्रदर्स की main innovation successful flight controls का विकास था। उन दिनों एयरक्राफ्ट दुर्घटनाएँ एक आम समस्या थी और कोई नहीं जानता था कि उन्हें कैसे कंट्रोल किया जाए। एक सक्सेसफुल कंट्रोल्ड फ़्लाइट के लिए राइट्स को थ्री एक्सेस में अपने एयरक्राफ्ट को कंट्रोल करना था। पिच, रोल और यॉ। उन्होंने इस टास्क को पूरा करने के लिए एयरफॉइल के प्रिंसिपल्स पर फिर भरोसा किया। हवाई जहाज़ को पिच करने के लिए राइट फ्लायर के सामने एलिवेटर की व्यवस्था थी। आप देख सकते हैं कि इस लीवर को मूव करके एक रोप मैकेनिज्म ने एलिवेटर के एंगल को बदल दिया। अगर एलिवेटर्स ऊपर की ओर घूमती है तो एयरफॉइल प्रिंसिपल के अनुसार ऊपर की ओर लिफ्ट फोर्स होगी। इस लिफ्ट फोर्स द्वारा प्रोड्यूस्ड टॉर्क पूरे एयरक्राफ्ट को ऊपर की ओर पुश कर सकता है। एयरक्राफ्ट की नाक को नीचे पुश करने के लिए उन्होंने बस रिवर्स किया। मॉडर्न एयरप्लेन्स में एलिवेटर्स को पीछे की तरफ़ लगाया जाता है। एयरक्राफ्ट को रोल कराने के लिए विल्बर राइट के पास एक शानदार आइडिया था, विंग रैपिंग। ये क्लियर था कि विंग को अपनी लंबाई के साथ घुमाकर एक छोर पर हमले का एंगल पॉजिटिव होगा और दूसरा छोर नेगेटिव होगा। ये स्पष्ट रूप से एक लिफ्ट डिफरेंशियल पैदा करेगा और एयरप्लेन रोल करेगा। चलिए इस एनिमेशन पर एक नज़र डालें और समझें कि राइट ब्रदर्स ने प्रैक्टिकली विंग रैपिंग को कैसे हासिल किया। पायलट अपने हिप का इस्तेमाल करके एक क्रेडल को कंट्रोल करता है, जो बदले में इससे जुड़े दो अलग अलग केबल्स को कंट्रोल करता है। केबल मूवमेंट एक क्लेवर मैकेनिज्म के माध्यम से विंग रैप बनाता है। ये एक शानदार मैकेनिज्म है। हमें इसकी डिटेल्स को समझने के लिए एक अलग डेडिकेटेड video की ज़रूरत है। मॉडर्न एयरक्राफ्ट्स में लिफ्ट डिफरेंशियल जनरेट करने के लिए एलरॉन्स का इस्तेमाल किया जाता है।
हालाँकि जब राइट ब्रदर्स ने पहली बार विंग रैपिंग का इस्तेमाल करके एयरक्राफ्ट को रोल करने की कोशिश की तो परिणाम विनाशकारी था। उन्होंने देखा कि रोलिंग के साथ साथ एयरप्लेन ने एक अनचाहा टर्न ले लिया। उन्होंने इसे स्टीयरिंग रिवर्सल प्रॉब्लम नाम दिया। इस फेनोमेनन को अब एडवर्स यॉ कहा जाता है। एडवर्स यॉ के पीछे की फिजिक्स अब अच्छी तरह से समझ में आ गई है। हाई एंगल विंग रीजन के ऊपर एयर फ्लो हाई ड्रैग प्रोड्यूस करता है। दूसरी नोक पर ड्रैग फोर्स कम है। ड्रैग फोर्स का अंतर एयरप्लेन को यॉ बनाता है, जैसा कि दिखाया गया है। राइट ब्रदर्स ने रडर अरेंजमेंट की मदद से इस समस्या पर काबू पा लिया। अगर एयरक्राफ्ट इस तरह से यॉविंग कर रहा था तो उन्होंने दिखाए गए अनुसार रडर को टर्न कर दिया। इस तरह से कि रडर द्वारा produced torque adverse yaw torque को कैंसिल कर देगा। यहाँ राइट ब्रदर्स ने फिर से चतुराई दिखाई। जब भी विंग रैपिंग होता था, तब रडर को ऑपरेट करना पड़ता था। उन्होंने रडर और विंग रैपिंग कंट्रोल्स को एक साथ जोड़ दिया। इन दोनों मोशंस को एक साथ हिप कंट्रोल से ऑपरेट किया जाता था। इन कंट्रोल्स का प्रभावी ढंग से इस्तेमाल करके राइट ब्रदर्स एयरक्राफ्ट को आवश्यक स्टेबिलिटी देने में सफल रहे। विमान को ऊपर ले जाने या नीचे ले जाने के लिए पिच करें और विमान को बैंकिंग करके एक स्मूथ टर्न लें। अब दिलचस्प सवाल पर वापस आते हुए जो video के बीच में कहा गया था, राइट ब्रदर्स ने ब्लेड्स की रोटेशन के लिए ऑपोजिट डायरेक्शन का इस्तेमाल क्यों किया? ये घूमने वाले पहिए के जाइरोस्कोप इफ़ेक्ट को कैंसिल करने के लिए किया गया था। किसी भी रोटेटिंग ऑब्जेक्ट में एंगुलर मोमेंटम होती है। मान लें कि राइट ब्रदर्स ने एयरक्राफ्ट को सेम डायरेक्शन में घूमते हुए ब्लेड्स के साथ डिज़ाइन किया था। अब पायलट ने एलिवेटर को कम करके एयरक्राफ्ट को पिच करने का फैसला किया। एलिवेटर्स के कम होने से ज़ाहिर तौर पर टॉर्क प्रोड्यूस होगा, जैसा कि दिखाया गया है। हालाँकि ब्लेड्स की एंगुलर मोमेंटम के कारण एयरप्लेन उम्मीद के मुताबिक ऊपर की ओर पिच नहीं करेगा। इसके बजाय ये दिखाए गए अनुसार एक अनएक्सपेक्टेड साइड टर्न लेगा। इस अनएक्सपेक्टेड फिनोमिनन को जायरोस्कोपिक प्रिसेशन के रूप में जाना जाता है। जायरोस्कोपिक प्रिसेशन न्यूटन के सेकेंड लॉ ऑफ़ मोशन के साथ पूरी तरह से अनुरूप है। आप देख सकते हैं कि एंगुलर मोमेंटम में चेंज की डायरेक्शन अप्लाइड टॉर्क के इक्वल है। इस तरह के अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर को दूर करने का एकमात्र तरीका इसके कारण को नष्ट करना है। स्पिनिंग ब्लेड्स की एंगुलर मोमेंटम ठीक वैसा ही जैसा कि राइट ब्रदर्स ने ऑपोजिट डायरेक्शन में दो स्पिनिंग ब्लेड्स के साथ किया था। ये जानना आश्चर्यजनक है कि राइट ब्रदर्स ने अपनी लिमिटेड फॉर्मल एजुकेशन के बावजूद ऐसे डिटेल्ड इंजीनियरिंग पॉइंट्स के बारे में सोचा। क्या आपने नोटिस किया कि एयरक्राफ्ट के बीच में पायलट की पोजीशन नहीं थी? अगर आप राइट ब्रदर्स के शानदार इंजीनियरिंग कारनामों से सरप्राइज्ड हैं तो कृपया हेल्प बटन पर क्लिक करके हमें सपोर्ट करें। हमें कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको क्या लगता है कि राइट ब्रदर्स ने पायलट की पोजीशन को थोड़ा ऑफ़ सेंटर करने का फैसला क्यों किया। धन्यवाद।